नमस्ते दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल Vinay study can में स्वागत है। Cg psc pre 2020-21 smart course में आज का टॉपिक है फोटोसिंथेसिस। तो चलिए आज फोटोसिंथेसिस के बारे में देखते हैं। प्रकाश संश्लेषण एक जैव रासायनिक अभिक्रिया है जिसमें हरे पौधे क्लोरोफिल की उपस्थिति में जल तथा कार्बन डाइऑक्साइड की सहायता से कार्बनिक भोज्य पदार्थ कार्बोहाइड्रेट का फॉर्मेशन करते हैं तथा इस क्रिया में ऑक्सीजन गैस वायुमंडल में मुक्त होती है। प्रकाश संश्लेषण में क्या होता है, प्रकाश और क्लोरोफिल की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड और जल मिलकर क्या बनाते हैं, भोज्य पदार्थ कार्बोहाइड्रेट और ऑक्सीजन गैस मुक्त होते हैं। तो स्ट्रक्चर ऑफ क्लोरोप्लास्ट देख लेते हैं। क्लोरोप्लास्ट के स्ट्रक्चर देखें तो डबल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर होते हैं जिसके अंदर में स्ट्रोमा और ग्रेना उपस्थित होते हैं। स्ट्रोमा क्या होती है, ग्रेना के अलावा जो मैट्रिक्स में उपस्थित होते हैं उसको क्या बोलते हैं, स्ट्रोमा बोलते हैं, जिसमें लाइट रिएक्शन नहीं होता, डार्क रिएक्शन होता है। और सत्तर प्रकार से सत्तर एस प्रकार के राइबोसोम पाए जाते हैं। Protein, F A D, plastocyanin, ferredoxin, cytochrome, N A D P stroma में उपस्थित होते हैं। तो वहीं ग्रेना की बात करें तो लाइट रिएक्शन जो होती है वो ग्रेना में होती है। थैलेकोइड क्वांटोसोम उपस्थित होते हैं। थैलेकोइड क्या होता है, वन यूनिट होता है किसका, ग्रेना का वन यूनिट को बोलते हैं थैलेकोइड। और पूरे थैलेकोइड मिलके क्या बनाते हैं, ग्रेना का फॉर्मेशन करते हैं। तो देखिए इसमें जो फोटोसिंथेसिस की अभिक्रिया होती है वो जो स्ट्रोमा दिखाई दे रहे वाला जो स्ट्रक्चर, ये वाला जो पूरे स्ट्रक्चर है तरल पदार्थ वाला, वो क्या है, स्ट्रोमा है, जिसमें क्या होता है, डार्क रिएक्शन होते हैं। तो वही ये वाला जो पोर्शन होता है, ये वाला जो ग्रेना का पोर्शन जो होता है उसमें क्या होता है, लाइट रिएक्शन होते हैं। लाइट रिएक्शन किसमें होते हैं, ग्रेना में होते हैं। तो फोटोसिंथेसिस पिगमेंट के बारे में बात करें तो ये दो प्रकार से मिलकर बना होता है, क्लोरोफिल और कैरोटिनॉइड। तो क्लोरोफिल ए बी सी डी प्रकार से हो सकते हैं, जिसमें से महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं क्लोरोफिल ए और बी। क्लोरोफिल ए की बात करें वो मेथिल ग्रुप से बना होता है, तो वहीं क्लोरोफिल बी एल्डिहाइड ग्रुप उपस्थित होते हैं। तो कैरोटिनॉइड के बारे में बात करें तो कैरोटीन और जेंथोफिल से मिलकर बना होते हैं। कैरोटीन किसके लिए महत्वपूर्ण होते हैं, तो रेड कलर पिगमेंट के लिए क्या होते हैं, महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं कैरोटीन। जितने भी जो फ्रूट्स होते हैं, फल होते हैं, उसका रेड कलर जो होता है वो कैरोटीन के कारण होते हैं। तो वही जेंथोफिल की बात करें तो वो येलो कलर के लिए महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। तो जितने भी फ्रूट्स होते हैं येलो कलर होते हैं वो जेंथोफिल के कारण ही होते हैं। तो चलिए आगे देखते हैं पिगमेंट सिस्टम।
तो पिगमेंट सिस्टम क्या होता है, जो लाइट का वेवलेंथ होता है उसको ऑब्जर्व करने के लिए पिगमेंट सिस्टम उपस्थित होते हैं। तो पिगमेंट सिस्टम को एक वैज्ञानिक थे इमर्सन, उन्होंने प्रयोग द्वारा प्रयोग द्वारा दर्शाया था कि कितने वेवलेंथ का जो लाइट है उसको कौन से पिगमेंट ऑब्जर्व कर सकते हैं। तो उन्होंने पिगमेंट सिस्टम वन में बताया था कि जो पिगमेंट सिस्टम वन होता है वो 680 म्यू एम का जो वेवलेंथ का लाइट होता है उससे अधिक का, इससे अधिक और इससे कम का जो वेवलेंथ का लाइट होता है उसको क्या करते हैं, ऑब्जर्व कर सकते हैं। इसको क्या बोलते हैं, पिगमेंट सिस्टम वन, इसे पी सेवन हंड्रेड से रिप्रेजेंट करते हैं। तो इसमें देखें तो क्लोरोफिल ए 670 उपस्थित होते हैं, क्लोरोफिल ए छः सौ तिरासी म्यू एम का जो लाइट होता है उसको ऑब्जर्व कर सकते हैं, क्लोरोफिल ए छः सौ पंचानवे का लाइट ऑब्जर्व कर सकते हैं, photosystem one P seven hundred carotenoid इससे मिलकर बना होता है फोटोसिस्टम वन। तो फोटोसिस्टम वन को जानना है तो यह आवश्यक है कि ये कितने वेवलेंथ लाइन को जो लाइट है उसको ऑब्जर्व कर सकते हैं। तो दोस्तों जो पिगमेंट सिस्टम वन होता है वो 680 म्यू एम लाइट का अधिक जो मात्रा होगा उसको भी ऑब्जर्व कर सकते हैं, कम होगा उसको भी ऑब्जर्व कर सकते हैं। मतलब ये जो पिगमेंट होता है वो 700 म्यू एम का लाइट को ऑब्जर्व कर सकते हैं, इससे कम का और 700 तक का। तो चलिए पिगमेंट सिस्टम सेकंड देखते हैं। जो पिगमेंट सिस्टम सेकंड होता है वो जो 680 म्यू एम जो लाइट होता है, वेवलेंथ का जो लाइट होता है उससे कम जो लाइट होता है उसको क्या करते हैं, ऑब्जर्व कर सकते हैं। उससे अधिक होगा तो ये ऑब्जर्व नहीं करेगा। इसमें उपस्थित होते हैं chlorophyll A six hundred seventy three, chlorophyll B phycobilin, इतने से मिलकर बना होता है फोटोसिस्टम टू। इसमें याद रखिएगा पिगमेंट सिस्टम टू जो होता है वो 680 जो लाइट होता है म्यू एम का, उससे कम जो लाइट होता है उसको क्या करता है, ऑब्जर्व करते हैं। तो फोटोसिंथेसिस का फेजेस देखें कौन से फेज में होते हैं, तो ये लाइट रिएक्शन होता है, इसमें डार्क रिएक्शन हो सकते हैं। जो light reaction होता है वो साइक्लिक होता है, नॉन साइक्लिक दो प्रकार से होते हैं, ग्रेना में होता है, याद रखिएगा।
ग्रेना में होता है लाइट रिएक्शन और डार्क रिएक्शन होता है स्ट्रोमा में। तो डार्क रिएक्शन क्या होता है, सी थ्री जो साइकिल होते हैं, सी फोर साइकिल होते हैं, जो केम साइकिल होते हैं, सब क्या है डार्क रिएक्शन में उपस्थित होते हैं। डार्क रिएक्शन मतलब स्ट्रोमा में होते हैं, C three cycle, C four cycle. तो चलिए आज देखते हैं लाइट रिएक्शन ग्रेना वाले जो पार्ट है उसके बारे में देखते हैं। तो लाइट रिएक्शन में देखें तो सबसे पहले साइक्लिक फास्फोरिलेशन के बारे में देखते हैं। तो इसमें क्या होते हैं दोस्तों, जो लाइट रिएक्शन जो होता है वो किस में होता है, स्ट्रोमा में, याद रखिएगा, सॉरी स्ट्रोमा में नहीं होता, ग्रेना में होता है। लाइट जो रिएक्शन होता है वो किस में होता है, ग्रेना में होते हैं। तो साइक्लिक फास्फोरिलेशन बोलते हैं, फर्स्ट होगा इसमें। इसमें लाइट जो होता है सनलाइट, वो सबसे पहले फोटो सिस्टम वन में आएगा। फोटो सिस्टम वन के इसमें पिगमेंट सिस्टम 700 में, 700 म्यू एम जो वेवलेंथ की लाइट है उस वो क्या करेगा, दो जो इलेक्ट्रॉन है उसको ट्रांसफ़र करेगा फेरेडॉक्सिन में। और फेरेडॉक्सिन से दो जो इलेक्ट्रॉन है वो किसमें आएगा, साइटोक्रोम बी सिक्स में आएगा। फिर जो साइटोक्रोम एफ में आएगा, फिर प्लास्टोसाइनिन में, फिर किसमें आएगा, फोटो सिस्टम वन में वापस आ जाते हैं। इस प्रकार हम लोग देखें तो जो क्लोरोफिल होते हैं उसका लाइट से जो दो फोटॉन जो दिखाई दे रहे हैं, टू फोटॉन्स, वो क्लोरोफिल के पिगमेंट सिस्टम वन से किस में जाएगा, 700 में, फिर दो इलेक्ट्रॉन किस में जाएगा, फेरेडॉक्सिन में। फेरेडॉक्सिन से क्या होगा, एडीपी और जो अकार्बनिक फॉस्फेट मिलके क्या बनाएंगे, एटीपी का फॉर्मेशन करते हैं। फिर दो इलेक्ट्रॉन जाएगा साइटोक्रोम बी सिक्स में, फिर दो इलेक्ट्रॉन जाएगा साइटोक्रोम एफ में, फिर प्लास्टोसाइनिन में, फिर दो इलेक्ट्रॉन वापस किस में आ जाते हैं, पिगमेंट सिस्टम वन में आ जाते हैं। इस प्रकार देखें हम लोग तो ये क्या होता है, जो क्रिया है वो क्या है, साइक्लिक होता है। साइकिल, एक साइकिल इसमें चलता है। देखिएगा इसमें जो साइक्लिक फास्फोरिलेशन होता है फोटो सिस्टम वन से स्टार्ट होता है और वापस फोटो सिस्टम वन में जाके समाप्त होते हैं। इस कारण इसको क्या बोलते हैं, साइक्लिक रिएक्शन बोलते हैं। तो वही दूसरा देखें तो नॉन साइक्लिक फास्फोरिलेशन जो फोटो सिस्टम टू में होते हैं। इसमें क्या होता है, फोटो सिस्टम टू रिएक्शन भी बोलते हैं इसको। इसमें जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो क्या होते हैं, क्लोरोफिल 673 से दो इलेक्ट्रॉन निकल के प्लास्टोसाइनिन में जाएगा, फिर दो इलेक्ट्रॉन साइटोक्रोम बी सिक्स में, फिर दो इलेक्ट्रॉन जाएगा साइटोक्रोम एफ ऑब्जर्व करेगा, फिर प्लास्टोसाइनिन दो इलेक्ट्रॉन ऑब्जर्व करेगा, फिर पिगमेंट जो सिस्टम वन है उसमें जाएगा, फिर फेरेडॉक्सिन में, फिर एनएडीपी में दो इलेक्ट्रॉन जाएगा। फिर एनएडीपी से क्या होता है, जो एच आयन है उसको ऑब्जर्व करके क्या बनाते हैं, एनएडीपीएच का फॉर्मेशन करते हैं, प्लस एटीपी का फॉर्मेशन करते हैं। तो देखिएगा इसमें क्या होता है, जो दो लाइट में दो जो फोटॉन होते हैं फोटो सिस्टम वन से फोटो सिस्टम टू से क्या होते हैं, क्लोरोफिल छः सौ तिहत्तर में जाएगा दो इलेक्ट्रॉन, फिर इससे दो इलेक्ट्रॉन किस में जाएगा, प्लास्टोसाइनिन में जाएगा, प्लास्टोसाइनिन से साइटोक्रोम सिक्स बी में जाएगा, फिर साइटोक्रोम एफ में जाएगा, दो इलेक्ट्रॉन प्लास्टोसाइनिन में ऑब्जर्व करेगा, फिर प्लास्टोसाइनिन से दो इलेक्ट्रॉन पिगमेंट सिस्टम वन में जाएगा, फिर pigment system one seven hundred से दो लाख जो इलेक्ट्रॉन है वो फेरेडॉक्सिन में जाएगा, फिर दो इलेक्ट्रॉन एनएडीपी ऑब्जर्व करेगा, एनएडीपी इलेक्ट्रॉन ऑब्जर्व करके क्या बनाते हैं, एनएडीपीएच का फॉर्मेशन करते हैं, मतलब एटीपी और एनएडीपीएच का फॉर्मेशन होते हैं नॉन साइक्लिक फास्फोरिलेशन में। मतलब इसमें जो इलेक्ट्रॉन है वो फोटोसिस्टम टू में स्टार्ट होके फिर से फोटोसिस्टम टू में नहीं आता, ये पहले फोटोसिस्टम टू से वन में जाएगा, फिर इधर से होते हुए एनएडीपीएच का फॉर्मेशन करते हैं। इस कारण इसको क्या बोलते हैं, नॉन फास्फोरिलेशन बोलते हैं। तो वीडियो कैसे लगा ज़रूर कमेंट करना, शेयर करना। Thank you दोस्तों।